नमस्कार दिन भर की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है, मैं हूँ परवीन शेख, इस बुलेटिन की बड़ी खबरों पर चर्चा से पहले आये देखते हैं सुर्खियां करनाटक हाई कोट के जज एस बी संदेश को मिली ट्रांसफर की धमकी पर कॉंग्रिस सांसत ने उठाय सवाल, कहा हमें निडर होकर अपना कर्तव्य निभाने वालों के साथ खड़ा होना चाहिए, हैश्ट्रैक दरूमत केन सरकार के आदेशों के खिलाफ करनाटक हाई कोट पहुँचा ट्विटर, कमपनी ने कंटेंट को लेकर सरकार के कुछ आदेशों को वापस लेने की उठाई मांग सीबेसी बोट का रिजल्ट आने में लग सकते हैं 10 से 15 दिन, असम जैसे बार से घिरे शेत्रों से एरलिफ्ट की जा रही है, आंसर शिट शियर बाजार में हुई आज भारी गिरावट सेंसेक्स 100 अंकों की गिरावट के साथ 53,135 पर हुआ बंद, तो निफ्टी 25 अंकों के साथ 15,811 पर हुआ बंद तो ये थी सुर्खियां, आया अब बढ़ते हैं आगे, तो आज की सबसे बड़ी खबर है, राहुल गांदी के खिलाफ प्रोपेगंडा से जुड़ी हुई, पिछले कई सालों से राहुल गांदी की छवी को खराब करने के लिए फेक निउस के सहारे से उन्हें निशाना जा रहा है, लेकिन अब ये नहीं चलने वाला है, क्योंकि कॉंग्रिस ने भी इट का जवाब पत्थर से देने का एलान कर दिया है, आज फेक निउस से जुड़े मामले में पत्रकार रोहित रंजन को यूपी पुलिस ने गिरफतार किया, लेकिन ये गिरफतार ही पुलिस को कॉंग्रेस के दबाब में करनी पड़ी और आप बीजेपी के सांसर भी निशाने पर हैं इस खबर पर करेंगे विस्तार से चर्चा इसके साथ ही बात होगी महराश्ट की राजनीती में आए नए मोड की जानेंगे गुजराद विधान सबाद चुनाव में जीत के लिए मुकश्मीर चुनावों की भी इसके अलावा और भी कई बड़ी खबरों से हम करवाएंगे आपको रूबरू तो चलिए बढ़ते हैं आज की सबसे बड़ी खबर की तरफ कॉंग्रिस सांसाद राउल गांधी के खिलाफ फेक न्यूस चलाने वाले जी न्यूस के एंकर की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं एंकर रोहित रंजन के खिलाफ कई राज़ों में FIR दर्ज है आज सुबा 36 गड़ की पुलिस रोहित को गिरफतार करने उनके गाजियाबाद इंद्रापुरम के घर पहुंची तो नौईडा पुलिस भी वहां पहुँच गई नौईडा पुलिस ने कहा कि उनके खिलाफ नौईडा के सेक्टर 20 में मामला दर्ज है फेक न्यूस के मामले में फसे रोहित रंजन को लेकर दो राज्यों की पुलिस आमने सामने आ गई क्या है पूरा मामला देखते हैं ये रिपोर्ट नौपुर शर्मा पर कारवाई नहीं हुई क्योंकि वो बीजेपी की प्रवक्ता थी लेकिन महमाद जुबैर जो फेक न्यूस की हकिकत सामने लाते थे उन्हें गिरफतार कर लिया गया बीजेपी निता तजिंदर बगगा को पंजाब पुलिस की हिरासत से छुड़ा लिया जाता है वो भी हर्याना और दिली पुलिस के सही योग से लेकिन जिगनेश मेवानी को असम पुलिस एक ट्वीट को लेकर गुजरा सी गिरफतार कर लेती है मोदी राज में ये खेल लंबे समय से चल रहा है जहां बीजेपी नेताओं को कुछ भी कहने की आजादी है किसी के बयान को तोड मरोड कर पेश करने की छूट मिली है लेकिन विपक्षी दलों से जुड़े नेताओं पर छोटे छोटे मामल में पुलिस का सक्त एक्षन तुरंथ हो जाता है लेकिन अब कॉंग्रेस पार्टी ने भी बीजेपी को उसी की भाशा में जवाब देना शुरू कर दिया है बीजेपी सांसद विधायक और नेताओं के खिलाफ फेक निउस को लेकर अब एफायार दर्च की जा रही है उनकी गिरफतारियों की कोशिश की जा रही है बीजेपी समर्थकों पर भी शिकंजा कसा जा रहा है रहुल गांधी के बयान को किसी और संदर्ब से जोड़ कर फेक निउस चलाने वाले जी निउस के एंकर रोहित रंजन को च्छतिसगर पुलिस के दवाब में यूपी की नॉइडा पुलिस को ही गिरफतार करना पड़ गया दरसल रहुल गांधी बीते दिनों केरल के वाइनायट गए हुए थे जहां कॉंग्रेस कार्याले कुवाम पंती संगर्थन से जोड़े लोगों ने निशाना बनाया था रहुल गांधी ने कहा था कि वो उन बच्छों को माफ करते हैं जिनों ने ये काम किया है लेकिन रोहित रंजा ने अपने शो में राहुल गांधी के इस बयान को राजिस्तान के कनहिया लाल मामले से जोड़ दिया जिसके बाद सबसे पहले कॉंग्रेस ने रोहित रंजन से माफी की मांग की और बाद में उनके खिलाफ कई राजजों में FIR दर्च करा दी आज 36 गड़ पुलिस रोहित रंजन को गिरफतार करने के लिए सुबह साड़े पांच बजे उनके इंद्रापुरम इस्तित घर पहुँच गई 36 गड़ पुलिस को देखकर रोहित ने ट्वीट कर यूपी के मुक्यमंत्री योगी आदेतिनाद, एसप गाजियाबाद और एडीजी जोन लखनों से मदद मांगी इसके बाद मामने में गाजियाबाद और नौइडा पुलिस की एंट्री हो गई रोहित ने अपने ट्वीट में लिखा बिना लोकल पुलिस को जानकारी दिये 36 गड़ पुलिस मेरे घर के बाहर मुझे अरेस्ट करने के लिए खड़ी है इसका जवाब देती हुए 36 गड़ की रायपूर पुलिस ने लिखा सूचित करने के लिए ऐसा कोई नियम नहीं है फिर भी अब उन्हें सूचित किया गया है पुलिस टीम ने आपको कोट का गिरफतारी वारंट दिखाया है उन्हें वास्तम में सहयोग करना चाहिए जांच में शामिल होना चाहिए और अपना पक्ष अदालत में रखना चाहिए कॉंग्रिस ने कहा है कि रोहित ने अपना अपरात खुद कबूला है योपी पलिस को सहयोग करना चाहिए बरते दवाब के बीच नोईडा पुलिस ने रोहित को गिरफतार कर लिया अब कॉंग्रिस भी बरदाश्ट नहीं करेगी कि कोई उनके नेता की इमेज को खराब करे कॉंग्रिस के इन तेवरों ने बीजेपी समर्थक नैशनल मीडिया को भी सतर्क कर दिया है कि अगर अब फेक निउस चलाई तो जेल जाना पड़ेगा वहीं दूसरी तरह महाराश्ट में सत्ता जाने के बाद उद्धव ठाकरे ने भी अपने तेवर करड़े कर लिया है उद्धव ने बीजेपी और एकनाथ शिंदे को चुनोती देते हुए कहा कि हिम्मत है तो चुनाव करा के देख लो कौन है सत्ता का असली हकतार महाराश्ट के सत्ता पर लंबे समय तक घात लगा कर बैठने के बाद आखिर कार बीजेपी ने सत्ता पर कबजा कर ही लिया लेकिन महाराश्ट में शुरू हुआ ये खेल अभी भी जारी है और उद्धो गुट की तरफ से बीजेपी और एकनाथ शिंदे पर लगातार हमला किया जा रहा है और उद्धो के बयान ये बता रहे हैं कि बागियों को लेकर उनका गुसा कम नहीं हुआ है और यही कारण है कि वो लगातार बीजेपी और शिंदे पर हमला वर है और आज एक कारिक्रम के दौरान उन्होंने शिंदे और फडनवीस को आड़े हाथो ले लिया इतना ही नहीं उद्धव ने शिंदे को चेतावनी देते हुए फडनवीस से सचेत रहने की सलाव भी थी उन्होंने कहा कल राज के डिप्टी सीम फड़नवीस ने प्रेस में जिस तरह से सीम शिंदे के सामने से माईक शीना इसी तरह कब क्या शीन लेंगे पता नहीं चलेगा उद्धवने से फड़नवीस ही नहीं बलकि एक नाथ शिंदे पर भी निशाना साधा उन्होंने तंज कसते हुए कहा कि कल्विधान सभा में रिक्षा चालक की रिक्षा तूफानी रफ्तार से चल रही थी इसमें ब्रेक ही नहीं था वहां बैठे लोगों को लग रहा था कि कहीं रिक्षा का अक्सिडेंट ना हो जाए जब से महाविकास अगाडी के हाथ से सत्ता गई है विपक्ष लगातार बीजेपी पर हमलावर है और अब लगातार मध्यावदी चुनाओ के लिए चुनोती दे रहा है ऐसे में आज प्रेस कॉन्फरेंस के दोरान संजरावत ने दावा किया कि अगर महाराष्ट में अभी मध्यावदी चुना हुए तो अध्व ठाकरे नीत पार्टी सौ से अधिक सीटे जीतेगी राउत ने बीजेपी और मुख्यमंत्री एक नाथशिंदे पर हमला करते हुए कहा कि धनबल या केंद्री एजेंसियों के माध्यम से दवाव डाल कर शिवसेना को हाईजेक नहीं किया जा सकता है इसके साथ ही राउत ने दावा किया कि बागी विधायक लोट कर जरूर आएंगे यानी अब विपक्ष की तरफ से बार-बार मध्यावधी चुनाव करवाने का दिक्र किया जा रहा है क्या ये चुनाव करवाने के लिए दवाव बनाने की विपक्ष की कोशिश है खेर इस बारे में तो कुछ भी कहपाना भी मुश्किल है लेकिन विपक्ष सत्ता पक्ष पर हावी पड़ता दिख रहा है सत्ता की ये लड़ाई अब जम्मो कश्मीर में भी होने जा रही है जम्मो कश्मीर में विधान सबाँ चुनाव को लेकर सरगर्मिया तेज हो गई है आने वाले चुनावों को लेकर राजनेतिक दलों ने अपनी कमर कसली है जहाँ एक तरब बीजेपी जम्मो कश्मीर पर राज करना चाहती है तो वहीं विपक्ष ने भी चुनाव जीतने के लिए ताकत जोग दी है यहां तक कि सभी विपक्षी दल साथ आकर बीजेपी का मुकाबला करने को तैयार है यह तैयारी बीजेपी पर भारी पर सकती है अगले कुछ महीनों में होने वाले गुजरात चुनावों ने अभी से हलचल पैदा कर दी है और सत्ता धारी पार्टी सत्ता पर बने रहने के लिए कई जतन कर रही है और इसका जिमा खुद प्रधान मंतरी मोदी ने उठाया हुआ है यही कारण है कि पीम बार-बार गुजरात दोरे पर जा रहे हैं और बीते दिन भी पीम गुजरात में ही थे और कॉंग्रेस भी अपनी तैयारी में जुट गई है यानि मुखे रूप से लड़ाई बीजेपी और कॉंग्रेस के बीच नजर आ रही है लेकिन अब कॉंग्रेस ने अपनी तैयारियों को नया रूप दिया है और अपनी रणनीती में बदलाव किया है दरसल 2024 के लोकसभा चुनावों के लिए चुनाव की रणनीती तैयार करने के लिए गठित कॉंग्रेस टास्क फोर्स ने सौमवार को गुजरात विधानसभा चुनाव की रणनीती पर चर्चा करने के लिए गुजरात इकाय की नेताओं के साथ बैठक की जिसमें पार्टी नेताओं और कारेकरताओं को नई रणनीती बताई गई है जिसके तहट आलाकमान पार्टी की गुजरात यूनिट से कहा गया है कि वो पीम मोदी पर वेक्तिगत हमले करने से बचे क्योंकि इस चुनाव को मोदी बनाव कॉंग्रेस की लड़ाई नहीं बनने देना है हालकि प्रचार के दोरान सरकार की नीतियों के आलोचना करने की निर्देश दिये गए है बैठक में ये भी निर्णे लिया गया है कि गुजराज सरकार की विफलताओं दलीतों, किसानों और आदिवासियों के मुद्दे और राज्ये पर कॉंग्रेस के चुनाव अभ्यान का फोकस होना चाहिए इसके साथ ही कॉंग्रेस ने आम आदमी पार्टी को नजर अंदाज ना करने के भी निर्देश दिये हैं आला कमान ने फैसला किया है कि आपको बीजेपी की बी टीम के रुपे प्रचारित किया जाना चाहिए साथ ही दिली में अरविन केज़िवाल सरकार के वादो को गुजरात में बेनकाब किया जाना चाहिए अपनी रणनीती में बदलाव करने की पीछे की वज़ा कॉंग्रेस का ये मानना है कि पिछले चुनावों में पीम पर सीधा हमला ही उसकी हार का कारण बना था ऐसे में इस बार कॉंग्रेस पीम की नहीं सरकार की खामियों को उजागर करने पर फोकस करेगी और गुजरात में आपकी एंट्री से उसे नुकसान ना हो इसका भी ध्यान रखा जा रहा है क्योंकि पांच राज्यों के विधान सबा चुनाव के दौरान आपने कॉंग्रेस को काफी नुकसान पहुंचाया था यानि कॉंग्रेस बहुत सूजबूच के साथ चुनाव प्रचार कर रही है अब उसकी ये कोशिश कितनी सफल होगी ये तो चुनाव के नतीजे ही बता पाएंगे जब मुकश्मी में गुपकार गडबंदन मिलकर चुनाव लड़ेगा तो गुजरात में कॉंग्रेस ने भी खास तैयारी कर ली है गुजरात में इस साल के आखिर में विधान सबा चुनाव है बीजेपी हर हाल में सत्ता में बने रहना चाती है तो वही बीजेपी को सत्ता से बाहर करने के लिए कॉंग्रिस ने खास रणनीती बनाई है कॉंग्रिस ने जीत के लिए अपनी रणनीती में बड़ा बदलाफ किया है क्या है कॉंग्रिस का नया प्लान देखते हैं इस खास रिपोर्ट में जम्मो कश्मीन में जब से बीजेपी और पीडिपी की सरकार गिरी है तब से सत्ता पर कोई भी दल काबिज नहीं हुआ है। लंबे वक्त से चुनाव कराने की मांग की जा रही है वहीं अब चुनाव आयोग ने जद वोटिंग के संकेत दे दिये हैं। इसके बाद से ही कश्मीन वेविधान सबा चुनाव लड़ेगा। वही नैशनल कॉन्फरेंस के अध्यक्ष फारुक अब्दुल्ला ने कहा कि हम एक साथ चुनाव लड़ेंगे। एक राजनेतिक दल है जिसने कहा कि उन्होंने गडबंदन छोड़ दिया है। लेगिन सच्चाई ये है कि वो कभी गडबंदन का हिस्सा नहीं थे, वो हमें भीतर से तोड़ने आये थे। इसी के साथ ही उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधा, अब्दुल्ला ने कहा कि सरकार जब चाहें चुनाव करा सकती है, इसलिए हम सब साथ आकर उसका सामना करेंगे। वहीं दूसरी तर का संदेश देने के साथ ही मुफ्ती ने भी चुनाव को लेकर बीजेपी को घेरा। उन्होंने कहा कि जब बाड़ आई थी तब तो चुनाव हुए थे तो अब क्यूं नहीं हो सकते। बीजेपी हमेशा से अपना फाइदा देखती है, वो राज्ये का भला नहीं चाहती है लेकिन अब हम विपक्षी दल साथ आकर उसकी चाल को नाकाम करेंगे। अब फारुक अब्दुला से लेकर मुफ्ती तक ने विपक्षी एकता की बात कही है, ये गड़बंदन बीजेपी पर भारी पर सकता है, अब देखना होगा कि पार्टी इसका सामना करने के लिए क्य कांग्रेस की ये रणनीती गुजरात में कमल को फिर से खिलने से रोक पाएगी, ये जब नतीजे आएंगे तो साफ हो जाएगा, इधर यूपी में भी बीजेपी घिरती नजर आ रही है, ये भी साफ नहीं हो पा रहा है, क्योंकि अधिकारी फैसला ले रहे हैं, उसे इमानी का खुलासा उस वक्त हुआ, जब स्वास्त विभाग में डॉक्टर से लेकर करमचारियों तक के तवादले पर सवाल उठने लगे, ये मामला उस वक्त का है, जब यूपी के सीम योगिया अधित नाथ और डिप्टी सीम ब्रिजेश पाठक हैद्रबाद में हो रही बीजेपी कारेकारणी की बैठक में शामिल होने गए थे, और उन्हें इस बात की भनक तक नहीं थी, कि उनके पीछे से सचिव ने स्वास्त विभाग में डॉक्टर से लेकर करमचारियों तक के तवादले कर दिये, लेकिन जब ये मामला संग्यान में आया, तो उप मुख सचिव का कहना है कि तवादले नियमानुसार हुए हैं और उप मुख्यमंत्री के अनुमोधन पर किये गए हैं। चुरू हो गया है कि आखिर योगी सरकार किसके इशारे पर चल रही है। वहीं इस मामले के सामने आने के बाद योगी सरकार में मनमुटाओ भी हो गया है और पूरे देश में योगी मॉडल लागू करने की बात कहने वाली योगी सरकार अब खुद सवालों में घिर गई ह स्वास्त मंत्री दावा कर रहे हैं कि गड़बड़ी हुई है तो कारवाई करेंगे दूसरी और अखलेश यादव ने तंज कसा है कि योगी सरकार की 100 दिन की उपलबधी ये है कि उनके डिप्टी सियम को ही पता नहीं उनके विभाग में क्या हो रहा है कौन तबादले के आदेश जारी कर रहा है यूपी में तबादलो को लेकर राजनीती चल रही है तो दूसरी और देश की दूसरी सबसे बड़ी कुरसी के लिए आज से लड़ाई शुरू हो गई है उप्राष्टपती के लिए नामांकन की प्रक्रिया आज से शुरू हो गई है 19 जुलाई तक नामांकन दाखिल होंगे तो कौन-कौन है इस बार उप्राष्टपती की रेस में देखते हैं ये रिपोर्ट उप्राष्टपती चुनाव को लेकर चर्चाएं तेज हो गई हैं मौजूदा उप्राष्टपती वंकया नाइडू का कारेकाल 10 अगस्त को खत्म हो रहा है इसके पहले नए उप्राष्टपती का चुनाव होना है आपको बता दे की उप्राष्टपती चुनाव के लिए नामांकन पत्र दाखिल करने की प्रक्रिया आज से शुरू हो गई है। राष्टपती चुनाव के उम्मेदवार के लिए द्रोपती मुर्मु के रूप में बड़ा कार्ट खेलने की बाद भारतिय जन्ता पार्टी ने उपराष्टपती पत के लिए बिसात बिछा दी है। इस संभावना ने काफी जोर पकड़ लिया है। इजेपी सिक्स समुदायों में अपनी पैट को मजबूत करना चाहती है। और वुलेडिन के आखिर में बाद देश की गिरती अर्थववस्था की। देश इस वक्त सामपरदायक तनाव के दौर से गुजर रहा है। मुई दूसरी तरफ देश की अर्थववस्था भी बेपटरी हो चुकी है। देश में महंगाई का बोल बाला है, बेरोजगारी नए नए रिकॉर्ड बना रही है। और अब तो भारत दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थववस्था भी नहीं है। ये चौकाने वाला खुलासा हुआ है एक अंतर राष्टे रिपोर्ट में। तो क्या कहती है ये रिपोर्ट देखते हैं ये खास ख़बर। कोरोना महमारी और मौझूद सरकार की गलत नीतियों की वजह से भारती अर्थववस्था अब पांचवी बड़ी अर्थववस्था नहीं रही है। विश्व बैंक के ताजा आकडों के अनुसार अब ब्रिटेन दुनिया की पांचवी बड़ी अर्थववस्था बन गया है। बिजनेस स्टैंडर्ड ने वर्ल्ड बैंक के हवाले से बताया कि वैसे तो ब्रिटेन से भारत मेहज 13 अरब डॉलर पीछे हैं। लेकिन आर्थिक बड़ होतरी में वो ब्रिटेन से कहीं आगे है। 2019 के इस्तर से 2.6 फीसिदी की बढ़ होतरी हुई। जबकि भारत ने 2019 के मुकाबले अपनी GDP में 17.8 फीसिदी की बढ़त दर्ज की है। अर्थव्यवस्था की जानकार मान रहे हैं कि भारत जल्द ही फिर ब्रिटेन को पीछे छोड़ कर पांचवे इस्तान पर आ जाएगा। उन्होंने कहा कि चालू वितवर्ष में जिस तरह भारत की अर्थव्यवस्था तेजी से आगे बढ़ रही है। पीपीपी का मतलब है कि किसी देश में रहने की लागत जबकि उसकी स्थानी करेंसी को डॉलर के टर्म में बदला जाए। इस लिहाज से चीन की पीपीपी सबसे ज्यादा यानि 243.1 खरब डॉलर की है। अब गिरती अर्थव्यवस्था पर सरकार अपने बचाओ का क्या तरक देती है इस पर सबकी नजरेद रहने वाली है। लेकिन इस रिपोर्ट के खुलासे के बाद विपक्ष को मोधी सरकार पर हमला करने का एक और मौका जरूर मिल गया है। तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही देखते रिये डीबी लाइफ नमस्कार।